Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे TCS के Buyback की, कि अगर आपके पास TCS के शेयर्स नहीं है तो क्या आपको Market से TCS के शेयर्स खरीद के Buyback में participate करना चाहिए, क्या ये एक अच्छी ऑप्शन होगी। तो इस वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम Buyback की समरी को समझें तो TCS 18,000 करोड़ रुपए के शेयर को Buyback करने वाली है, जो कि इनका जो total paid up equity share capital है उसका 1.08% होता है। तो इसके अंतर्गत ये 4 करोड़ शेयर्स को Buyback करेगी 4500 रुपए के रेट पे, जो कि ओवरऑल बनते हैं 18,000 करोड़ रुपए। और अगर इसकी बात की जाए Buyback प्राइस की, तो आज की जो क्लोजिंग हुई है वो लगभग 3,856 रुपए पे क्लोज हुआ है TCS का शेयर। तो यहां से ये 17% का premium दे रहे हैं Buyback में। और ये जो Buyback है ये tender offer के थ्रू किया जाएगा। दो प्रकार से कंपनीज Buyback कर सकती हैं। एक, जब भी उनको अपने शेयर खरीदने हैं वो ब्रोकर से open market में market प्राइस पे खरीद सकते हैं, जैसा कि थोड़े टाइम पहले Infosys ने किया था। और दूसरा तरीका होता है Buyback का tender offer, जिसमें कि जो कंपनी होती है वो अपने इन्वेस्टर से शेयर्स को रीपर्चेज करती है और इसमें जो market प्राइस चल रहा होता है शेयर का उससे ज्यादा पे नॉर्मली इसको परचेज किया जाता है, जो कि TCS इस रास्ते पे जा रही है। तो जो ये 4 करोड़ शेयर Buyback करने का TCS प्लान कर रही है, इसमें से 60 लाख शेयर यानी कि 15% जो शेयर्स हैं वो रिजर्व किए गए हैं रिटेल शेयर होल्डर के लिए। तो रिटेल शेयर होल्डर कौन से होते हैं, उनकी डेफिनेशन क्या है? तो रिटेल शेयर होल्डर वो शेयर होल्डर होंगे जो कि रिकॉर्ड डेट पे 2 लाख रुपए से कम के शेयर को होल्ड करते होंगे। तो अगर आपके पास 2 लाख रुपए से कम के शेयर हैं, जब भी रिकॉर्ड डेट अनाउंस होती है, जिसको कि अभी अनाउंस नहीं किया गया है, तो आप रिटेल शेयर होल्डर होंगे, तो आपके लिए ये कोटा रिजर्व होगा। और अब अगर बात की जाए कि क्या कंपनी के द्वारा रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी गई है, तो उसका आंसर है कि नहीं, अभी रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं की गई है। लेकिन इसमें कुछ कंफ्यूजन हो गया था क्योंकि फाइनेंशियल जो एक्सप्रेस न्यूज़पेपर है उन्होंने एक आर्टिकल छापा था और उन्होंने अपने आर्टिकल में मेंशन किया था कि जो 20 जनवरी है वो TCS के शेयर Buyback की रिकॉर्ड डेट होगी। हालांकि ये डिविडेंड के लिए थी, उनका आर्टिकल भी डिविडेंड पे था, लेकिन उन्होंने एक सेक्शन में आप देखेंगे तो TCS शेयर Buyback की हेडिंग दी है और यहाँ पे उन्होंने पूरा का पूरा TCS के Buyback के बारे में समझाया और यहाँ पे इन्होंने बोल दिया कि भाई 20 जनवरी रिकॉर्ड डेट सेट हो गई है, लेकिन ये एरर है I think, और 20 जनवरी अभी रिकॉर्ड डेट सेट नहीं हुई है।
तो रिकॉर्ड डेट क्यों नहीं सेट हुई है? तो रिकॉर्ड डेट इसलिए सेट नहीं हुई है क्योंकि इसके लिए शेयर होल्डर की अप्रूवल चाहिए होती है, उसके लिए ई वोटिंग प्रोसेस इस टाइम पे चल रही है जो कि 14 जनवरी को शुरू हुई थी और ये 12 फरवरी तक वोट कर सकते हैं इसमें शेयर होल्डर। तो जब 12 फरवरी ओवर हो जाएगी तो उसके बाद जो स्क्रूटनाइजर है वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करेंगे चेयरमैन को या जो भी ऑथराइज्ड पर्सन होगा, और वो अपनी वोटिंग की जो वोटिंग होगी डिटेल्स होगी वो शेयर करेंगे। उसके बाद 15 फरवरी तक इसका जो भी रिजल्ट होगा वो अनाउंस कर दिया जाएगा। तो 15 फरवरी के बाद ये रिकॉर्ड डेट अनाउंस की जाएगी और क्योंकि अभी वोटिंग चल रही है इसलिए इसको अनाउंस नहीं किया गया है। और अगर बात की जाए कि भाई ये कब तक की डेट हो सकती है, तो अगर हम पास्ट में देखें तो जब 2020 में बाय बैक आया था तो आप देखेंगे कि वो 26 नवंबर 2020 डेट थी, यानी कि सितंबर क्वार्टर में अनाउंस किया गया था, तो उसके रफली छप्पन दिन बाद। तो अभी उस हिसाब से अगर हम माने तो ये लास्ट वीक ऑफ फरवरी में इसकी रिकॉर्ड डेट होनी चाहिए, तो लगभग 20 से 28 फरवरी के बीच में ये रिकॉर्ड डेट हो सकती है। और अब अगर बात की जाए कि भाई अगर हमारे पास TCS के शेयर्स हैं या हम रिकॉर्ड डेट से पहले खरीद लेते हैं Market से, तो कंपनी क्या हमसे बाय बैक करेगी भी कि नहीं? क्योंकि कई जगह पे आपने सुना होगा कि अगर आपके पास 100 शेयर होंगे तो कंपनी सिर्फ एक ही शेयर शायद बाय बैक करे, और कुछ जगह पे शायद आपने सुना होगा कि भाई आपके पास अगर 10 शेयर हैं तो 10 के 10 भी बाय बैक कर सकती है, 20 हैं तो 20 भी बाय बैक कर सकती है। तो इस कंफ्यूजन को हम इस पेज में दूर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले तो जो exact number of eligible share holder होंगे रिकॉर्ड डेट पे, उसका तो लेटर ऑफ ऑफर में पता लगेगा, जिसको कि दो वीक के बाद पोस्ट किया जाएगा रिकॉर्ड डेट के। लेकिन अगर हम हिस्टोरिकल डेटा देखें, और जो भी हम बात कर रहे हैं वो स्मॉल शेयर होल्डर के संदर्भ में कर रहे हैं, यानी कि जिनके पास दो लाख या उससे कम के शेयर्स हैं। तो हिस्टोरिकल डेटा देखें तो मार्च 2021 में जो स्मॉल शेयर होल्डर थे उनके पास टोटल कंपनी की पेड अप कैपिटल का 0.6% था। तो इस हिसाब से जो एंटाइटलमेंट रेशियो निकल के आती है वो 27% है निकल के आती है। तो एंटाइटलमेंट रेशियो क्या होती है? एंटाइटलमेंट रेशियो का मतलब है कि कंपनी ने रिटेल कैटेगरी के लिए 80 लाख शेयर रिजर्व कर रखे हैं कि भाई 80 लाख शेयर हम रिटेल या स्मॉल जो शेयर होल्डर है उनसे बाय बैक करेंगे। जब उन्होंने रिकॉर्ड डेट पे डेटा निकाला तो उनको पता लगा कि भाई स्मॉल शेयर होल्डर के पास जो नंबर ऑफ शेयर्स हैं वो एक करोड़ साठ लाख है, लेकिन हमने बाय बैक करने अस्सी लाख, तो इस तरह से एंटाइटलमेंट रेशियो निकल के आएगी फिफ्टी परसेंट। तो वो सभी शेयर होल्डर को एक ईमेल जाएगी जिसमें लिखा होगा कि भाई आपके पास अगर दस शेयर है तो आप पांच शेयर को टेंडर कर सकते हो, अगर आपके पास बीस शेयर है तो दस शेयर को आप टेंडर कर सकते हो, क्योंकि एंटाइटलमेंट रेशियो फिफ्टी परसेंट निकल के आ रही है, या जो भी एंटाइटलमेंट रेशियो होगी उसके हिसाब से आपको ईमेल आ जाएगी। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात नोट करने की ये है कि आपको जो भी ईमेल में लिखा होगा कि आप इतने शेयर एंटाइटल करने के लिए इतने शेयर टेंडर करने के लिए एंटाइटल्ड हो। उसके बाद भी आप फ्री हैं कि आप जितने मर्जी भी शेयर जितने आपके पास हैं उन सभी को भी आप टेंडर कर सकते हैं। मान लो कि आपके पास 10 शेयर हैं, आपको TCS से मेल आती है कि भाई हमारी एंटाइटलमेंट रेशियो 50% है तो आप 5 शेयर टेंडर कर सकते हो। लेकिन उस केस में भी आप ऐसा नहीं कि आपको 5 ही करने हैं, आप 10 भी कर सकते हो, 5 भी कर सकते हो, 8 भी कर सकते हो, 2 भी कर सकते हो, आपकी मर्जी है। और आइडियली आपको, अगर आपको ये प्राइस अच्छा लगता है तो आपको जितने भी आपके पास शेयर्स हैं वो सभी टेंडर कर देने चाहिए। और जो एक्सेप्टेंस रेशियो है, जो दूसरी रेशियो हम डिस्कस करेंगे, उसका मतलब है कि जितने भी शेयर्स को, जैसे 10 शेयर आपके पास हैं, आपको मेल आई कि 5 आप कीजिए, आपने 10 कर दिए। अब अल्टीमेटली हो सकता है कि आपको, जैसे कंपनी के पास किसी ने 5 किए हों, किसी ने 2 किए हों, किसी ने 10 किए हों, तो अल्टीमेटली कंपनी के पास जो डेटा आता है वो आता है कि भाई 1 करोड़ ऐसे शेयर्स हैं जो बाय बैक के लिए टेंडर किए गए हैं और टोटल तो 80 लाख उनको बाय बैक करने हैं। तो जो एक्सेप्टेंस रेशियो है वो 80% हो जाएगी, यानी कि अगर आपने 10 किए होंगे तो आपके 8 शेयर एक्सेप्ट हो जाएंगे, अगर आपने 5 किए होंगे तो 4 हो जाएंगे, 2 किया होगा तो वन पॉइंट, मतलब 80% उसका हो जाएगा। तो एक्सेप्टेंस रेशियो जनरली 100% से लोअर होती है, बट ये एंटाइटलमेंट रेशियो से नीचे नहीं हो सकती, क्योंकि जितने भी एंटाइटल्ड होंगे, यानी कि 5 शेयर अगर कंपनी ने बताया है कि आप एंटाइटल्ड हो, उतने तो आप पक्का पक्का बायबैक के लिए participate किए जाएंगे, लेकिन उससे ज्यादा भी हो सकते हैं, तो आप पूरे के पूरे शेयर भी जितने आपके पास हैं टेंडर कर सकते हैं। और अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो जैसे कि 2020 का अगर जो बायबैक था उसमें 80 लाख शेयर्स को रिजर्व रखा गया था रिटेल कैटेगरी के लिए या स्मॉल शेयर होल्डर के लिए, उसमें से सिर्फ इकसठ लाख पच्चीस हजार तीन सौ छियासी शेयर्स को ही टेंडर किया गया था। यानी कि 80 लाख शेयर वो बायबैक करना चाहते थे जनरल या स्मॉल शेयर होल्डर से, लेकिन सिर्फ 76.57% ने ही अपने शेयर ऑफर किए थे। तो ये लोग क्यों ऑफर नहीं करते, उसके कई रीजन है। कई लोग ऐसे हैं कि उनको विश्वास है कि भाई ये शेयर तो 5000 जाएगा, 6000 जाएगा, वो अभी बायबैक में participate नहीं करना चाहते। और कईयों को प्रोसेस नहीं पता होती, कईयों को बेनिफिट नहीं पता होते, तो ऐसे बहुत सारे शेयर होल्डर हैं जो कि मिस कर जाते हैं। इसकी वजह से जितने शेयर रिजर्व कोटा में होते हैं उतने भी नहीं होते। तो इस वजह से क्या हुआ था कि पिछली दोनों बार जब TCS ने बायबैक किया तो 100% जितने भी लोगों ने टेंडर किए थे, मान लो आपके पास 10 थे, 20 थे, जितने भी लोगों ने टेंडर किए थे 2 लाख से ओवरऑल जहां जहां कम थे, यानी कि रिजर्व कैटेगरी की मैं बात कर रहा हूं, तो वहां पे वो 100% उसको एक्सेप्ट कर लिया गया था। और अगर आप जनरल कैटेगरी का डेटा देखें तो वहां पे आप देखेंगे कि 309% का रिस्पॉन्स आया था। तो अगर आपके पास 2 लाख से ज्यादा के शेयर होंगे तो आपको चांसेस कम है कि आपके बायबैक में लिए जाएंगे। तो इसलिए अगर आप बायबैक में participate करना चाहते हैं तो मेक श्योर कीजिए कि आपके पास 2 लाख या 2 लाख से कम के शेयर हों रिकॉर्ड डेट पे।
और अब अगर बात की जाए कि भाई अगर हमारे पास TCS के शेयर नहीं है तो क्या हम open market से रिकॉर्ड डेट से पहले बाय करके इसमें participate करें? तो उसके लिए सबसे पहला तो ये होगा कि भाई आपके पास कितने शेयर आपको बाय करने चाहिए। तो जैसे कि मान के चलिए कि जो buyback की रिकॉर्ड डेट है उस दिन इसका प्राइस पैंतालीस सौ रुपये हो जाता है शेयर का। हालांकि इससे कम ही रहना चाहिए क्योंकि अभी थर्टी एट फिफ्टी सिक्स पे चल रहा है और buyback इसी महीने में आने की उम्मीद है, तो उम्मीद नहीं है कि पैंतालीस सौ होगा, बट अगर मान के चलिए कि पैंतालीस सौ रुपये हो जाता है तो मैक्सिमम शेयर जो आपके पास होने चाहिए वो फोर्टी फोर होने चाहिए, क्योंकि फोर्टी फोर से आप फोर्टी फाइव अगर आपके पास शेयर होंगे और इसको आप फोर्टी फाइव हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो दो लाख से ज्यादा हो जाएगा। तो मेक श्योर कीजिए अगर आपके पास इसका जो प्राइस फोर्टी फाइव हंड्रेड है रिकॉर्ड डेट को, तो आपके पास फोर्टी फोर से ज्यादा शेयर ना हो, तभी आप रिजर्व कैटेगरी में buyback में participate कर सकते हैं। और अगर इसका जो रिकॉर्ड डेट पे प्राइस चार हजार है तो आपके पास मैक्सिमम पचास शेयर हो सकते हैं। ये दो लाख डिवाइडेड बाई जो भी buyback पे, जो भी रिकॉर्ड डेट पे प्राइस है शेयर का। तो अब मान के चलिए कि आपके पास कोई भी शेयर नहीं है और आप मैक्सिमम 44 शेयर ले सकते हैं, तो 44 शेयर अभी आप market से ले लेते हैं। अभी का रेट मान लो 3850 मैंने लगाया है इस एग्जांपल के लिए, तो 3850 के रेट पे आप 44 शेयर्स ले लेते हैं, तो आपको एक लाख उनहत्तर हजार चार सौ की इन्वेस्टमेंट करनी होगी। अब हमने चार सिनारियो इस एग्जाम्पल में कंपेयर किए हैं कि मान लो कि आपके पास जैसे 44 शेयर हैं, आपको लेटर आता है कि भाई आपके 11 शेयर टेंडर कर सकते हो अगर 25% आपकी एंटाइटलमेंट रेशो निकल के आती है, या 50% निकल के आती है तो वो बोलेंगे कि भाई 22 शेयर आप टेंडर कर सकते हो। हालांकि मेरी पर्सनल ओपिनियन ये होगी कि अगर आपको प्राइस अच्छा लगता है, मान लो कि तब भी प्राइस 4000 के आसपास चल रहा है और buyback प्राइस 4500 है, तो आपको जितने भी आपके पास शेयर्स हैं, या अगर 44 शेयर हैं तो 44 के 44 एटलीस्ट टेंडर कर देने चाहिए। फिर देखा जाएगा कि उसमें से 25% एक्सेप्ट होते हैं, 50% होते हैं। बट अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो पिछली दोनों बार में जितने भी शेयर टेंडर किए गए थे वो हो गए थे। तो अगर 44 हो जाते हैं तो आपको 44 के 44 शेयर पैंतालीस सौ रुपए के रेट पे निकल जाएंगे। लेकिन अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर सिर्फ 11 शेयर ही buyback किए जाते हैं कंपनी के द्वारा, तो पैंतालीस सौ रुपए का buyback प्राइस है। ओवरऑल आप 11 शेयर के पैंतालीस सौ रुपए के हिसाब से उनचास हजार पांच सौ रुपए आपको कंपनी से मिल जाएंगे। आपने शेयर लिया था अड़तीस सौ पचास का, बेचा पैंतालीस सौ में, तो 11 शेयर पे आपको सात हजार एक सौ पचास का प्रॉफिट हो जाएगा। अगर ओवरऑल जो शेयर प्राइस है TCS का वो थर्टी एट फिफ्टी ही रहता है जब buyback के आपके पास पैसे आ जाते हैं, तो भी आपको 4.2% की रिटर्न मिल जाएगी आपकी एक लाख उनहत्तर हजार चार सौ की इन्वेस्टमेंट पे। ये मे बी अगले दो महीने के अंदर अगर आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो दो महीने में 4.2 percent is much much better than कोई भी एफडी या कोई भी फिक्स्ड इंस्ट्रूमेंट से। और अगर 50 परसेंट अगर आपकी एक्सेप्टेंस रेशो आती है तो आपकी 8.4 परसेंट आपकी रिटर्न होगी और 75 परसेंट होती है तो 12.7 परसेंट और अगर सभी शेयर निकल जाते हैं तो आपको लगभग 17 परसेंट की रिटर्न मिल जाएगी। तो अगर ऑन एन एवरेज आपके 50 से 75 परसेंट भी निकलते हैं तो आपके पास 8.4 से 12.7 परसेंट की रिटर्न कमाने का मौका है। यानी कि अगर आपका जो 3850 से इतना भी शेयर नीचे चला गया 8 से 12 परसेंट, तब भी आप प्रॉफिट में रहेंगे। आप लॉस में तभी जाएँगे जब ये शेयर 12 परसेंट से भी ज्यादा नीचे गिर जाता है। और अब अगर हम हिस्ट्री ऑफ बाय बैक देखें कि भाई यहाँ से शेयर का प्राइस बढ़ना चाहिए या घटना चाहिए, तो अगर हम 2017 की बात करें तो ये चौबीस सौ रुपए का शेयर था अनाउंसमेंट जब की गई थी बाय बैक की, और बाय बैक प्राइस 2850 इसमें दिया गया था। तो बाय बैक की जो डेट थी, रिकॉर्ड डेट एट्थ में थी, तब तक इसने पांच परसेंट की जंप मार ली थी। 2018 का एग्जांपल लें तो ये 1746 का था और 18 अगस्त बाय बैक की डेट थी, तो 18 अगस्त को ये 19 परसेंट बढ़ के दो हज़ार सत्तर का हो गया था। और 2020 में ये 2523 का था जब अनाउंसमेंट की गई थी बाय बैक की, और जो रिकॉर्ड डेट थी 28 नवंबर की, उस दिन तक ये अट्ठाईस सौ तिहत्तर रुपए हो गया था, यानी कि 14 परसेंट का इंक्रीज दिखा दिया था। और अगर हम इस बार के बाय बैक की बात करें तो ये 3859 थी जबकि ये अनाउंस किया गया था। बाय बैक प्राइस 4500 है जो कि काफी अच्छा है। और अब रिकॉर्ड डेट पे इसका क्या प्राइस होगा, क्योंकि अभी भी इसी प्राइस पे अवेलेबल, लकीली अभी तक ये बड़ा नहीं है, क्योंकि अभी पीछे आईटी में नैस्डैक में गिरने की वजह से थोड़ी सी कमी आई थी, तो इसका शेयर हालांकि पिछले एक दो दिन से काफी भागा है, लेकिन फिर भी ये उस प्राइस पे है जितने पे कि बाय बैक अनाउंस किया गया था। तो अगर हम हिस्ट्री को देखें तो यहाँ से रिकॉर्ड डेट अगर मान लो कि 20 से 26 फरवरी के बीच में आती है, तब तक इसमें 5 से 19 परसेंट बढ़ने का पोटेंशियल है शेयर प्राइस का भी। और उसके बाद बाय बैक में अगर आपके शेयर को इंक्लूड किया जाता है, आप participate कर पाते हैं, तो आप पैंतालीस सौ रुपए पे इस शेयर को बेच भी पाएंगे। और अब अगर हम वर्स्ट केस सिनारियो की बात करें कि भाई अब बिल्कुल ही मान लो कि आपने शेयर खरीद लिए 44 शेयर और आपको बाय बैक आया ही नहीं, हालांकि ऐसा बिल्कुल भी चांस नहीं है, पिछली हिस्ट्री देखी जाए तो आपके हो सकता है कि 44 के 44 शेयर ही बाय बैक में निकल जाएं, लेकिन अगर नहीं भी आया तो भी अगर आपका लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव है तो TCS लार्जेस्ट टेक स्टॉक है इंडिया का, वेल्थ क्रिएटर रहा है। अगर आप 2005 में देखोगे तो ये डेढ़ सौ रुपए से भी कम था और वहां से अब ये 3856 है। इसके अलावा ये डिविडेंड देता है रेगुलरली। इसके अलावा अगर हम इसके थर्ड क्वार्टर के रिजल्ट देखें तो डिमांड, डिमांड आउटलुक काफी अच्छा लगता है, स्ट्रांग है, क्योंकि जो इनके क्लाइंट्स हैं वो क्लाउड ट्रांसफॉर्मेशन पे बहुत बड़ी स्पेंडिंग कर रहे हैं, नई टेक्नोलॉजी पे कर रहे हैं, तो TCS का फ्यूचर भी ब्राइट लगता है। मान लो कि वर्स्ट केस सिनारियो में आप बाय बैक में ढंग से participate नहीं कर पाए या बहुत ही कम शेयर आपके टेंडर किए गए, तब भी मुझे लगता है कि ये शेयर आपको आने वाले टाइम में बहुत ही अच्छे पैसे कमा कर दे सकता है। तो अगर मेरी पर्सनल ओपिनियन पूछी जाए तो मुझे लगता है कि Buyback में डेफिनेटली आपको participate करना चाहिए, इवन चाहे आपको खरीद के करना हो। लेकिन मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर डिस्कस कीजिए, उसके बाद अगर आपको ठीक लगता है तभी आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि मैं सिर्फ ये आपको एनालिसिस प्रोवाइड कर रहा हूं कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है कि आपको ये अच्छी रिटर्न देगा, लेकिन Share Market में हमेशा रिस्क होते हैं तो कुछ भी हो सकता है, तो आप जरूर उस चीज को ध्यान रखते हुए ही इसमें इन्वेस्ट कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.